Welcome once again in Poly Knowledge YouTube channel. तो गाइस आ गए हैं हम अपने digital electronics की न्यू क्लास में, जिसमें हम आपको पढ़ाएंगे Johnson counter. Johnson counter क्या है? Johnson counter एक रिंग counter का मॉडिफाई रूप है। रिंग counter में क्या हुआ था कि रिंग counter में जितने flip-flop यूज करते थे उतने ही स्टेट क्या करते थे, काउंट कर पाते थे। अगर मान लीजिए चार flip-flop यूज कर रहे हैं तो चार ही स्टेट काउंट कर पा रहे थे। ये क्या हुआ, इसको मॉडिफाई कर दिया गया है थोड़ा सा Johnson counter का। तो जैसे अगर इसमें हम flip-flop की संख्या एन यूज करेंगे तो इसमें क्या करेंगे, काउंटिंग टू इंटू एन इतना स्टेट की काउंटिंग हम कर पाएंगे। मतलब स्टेट की काउंटिंग दो गुनी रहेगी और flip-flop की संख्या हाफ रहेगी। और इसमें क्या था, flip-flop अगर हम एन यूज कर रहे हैं तो काउंटिंग भी एन स्टेट तक ही कर पाएंगे, जितना flip-flop उतनी काउंटिंग। ओके, और इसमें काउंटिंग की संख्या 2n रहेगी मॉडिफाई करने से। तो मॉडिफाई हमने क्या किया है कि जो हमारा रिंग counter था उसमें लास्ट flip-flop का जो हमारा आउटपुट था वो क्या होता था, पहले वाले flip-flop, पहले वाले flip-flop में इनपुट के रूप में आता था। अब क्या होगा, लास्ट वाले flip-flop का जो इन्वर्टेड आउटपुट होगा वो क्या होगा, पहले वाले flip-flop के पहले flip-flop में इनपुट के रूप में आएगा। ओके, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, पहले हम चार flip-flop बनाते हैं, क्योंकि जो रिंग counter हमने पिछला बनाया था उसमें भी क्या थे, चार flip-flop थे, और भी डी flip-flop यहाँ पर भी रहेंगे क्या, डी flip-flop. तो इस प्रकार से ये हमारे तीन flip-flop बन चुके हैं। ये हमारा क्या बन गया, चौथा flip-flop बन गया। उसके बाद क्या रहेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्लॉक पल्स लगाएंगे। उसमें हमने पॉजिटिव एज का यूज किया था रिंग counter में। यहाँ पर भी क्या रहेंगे, सिंक्रोना सिंक्रोनस सिंक्रोनाइजम में पहले कनेक्ट करेंगे सभी को। तो यहाँ से हमने क्या किया, सिंक्रोनाइजम में कनेक्ट कर दिया। ये हमारा क्या है, ए बी सी डी, ये क्या हो गए हमारे चार flip-flop हो गए, Q A, Q B, Q C, Q D. यहाँ पर रहेगा क्या, Q D bar, Q B bar, sorry Q C bar रहेगा, क्यू बी बार यहाँ पर रहेगा, Q A bar. Okay, input में रखेंगे टी ए डी ए, क्या रहेगा, D A, D B, D C, ये क्या रहेगा, डी डी। ओके, तो यहाँ पर क्या होगा, ऐसे हम क्या करेंगे, इसका आउटपुट इसके इनपुट में, इसका आउटपुट इसके इनपुट में, इसका आउटपुट इसके इनपुट में। लेकिन यहाँ पर जो आउटपुट हमारा कॉम्प्लीमेंटेड वाला है उसको क्या करेंगे, इनपुट के रूप में ले जाएंगे। यहाँ से यहाँ पर जो डी ए वाला इनपुट है इसमें जोड़ देंगे। इस प्रकार से हमारा क्या बन गया, Johnson counter. ये हो गया हमारा क्या, या twisted ring counter के नाम से भी जाना जाता है Johnson counter को। तो इसकी वर्किंग क्या है, सबसे पहले जब हम क्या करेंगे, इसमें क्लॉक पल्स नहीं दिए रहेंगे तो सभी जो हमारे flip flop है डी वाला उसका आउटपुट क्या रहेगा, जीरो जीरो रहेगा। यहाँ से हम चारों आउटपुट प्राप्त करेंगे। यहाँ से क्यू डी रहेगा, यहाँ से क्यू सी रहेगा, यहाँ से क्यू बी रहेगा, यहाँ से क्यू ए रहेगा। ओके, तो क्या होगा कि हमारा चारों क्या रहेंगे, जीरो जीरो रहेंगे। ये मान लीजिए Q D, Q C, Q B, Q A. Okay, तो यहाँ पर पहले चारों जीरो जीरो रहेंगे। अगर ये क्यू डी क्या है हमारा जीरो है तो ये वाला क्या रहेगा, वन रहेगा, क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंटेड है और ये वन फीडबैक के रूप में कहाँ आ रहा है, क्यू ए में आ रहा है। और अगर यहाँ पर वन आ रहा है तो जैसे ही हमारा क्लॉक पल्स का फर्स्ट वाला पॉजिटिव एज आएगा, ये वन यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ पर आउटपुट क्यू ए पर, क्योंकि डी वाला flip flop का अगर वन पुट वन किया जाता तो आउटपुट वन देता। जब क्यू ए पर शिफ्ट हो जाएगा तो मतलब क्यू ए क्या हो गया, वन हो गया, बाकी सभी क्या हैं, जीरो हैं। ओके, अब ये जब क्यू ए वन दे दिया आउटपुट तो नेक्स्ट flip flop पे इनपुट के रूप में वन पहुंच चुका है। जैसे ही नेक्स्ट क्लॉक पल्स आएगा, नेक्स्ट क्लॉक पल्स आएगा तो क्या होगा, ये वाला वन यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। और ये वाला वन अभी यहाँ पर बना हुआ है, क्या हुआ है, यहाँ पर बना हुआ है इस प्रकार से। अब यहाँ पर क्या हुआ कि हमारा क्यू बी भी, क्यू बी जो है वो भी क्या हो गया, वन आ गया। क्या आ गया, वन आ गया। तो यहाँ से ये वन यहाँ पर है, ये वन आ गया। ओके, अब जब ये क्यू बी भी वन आ गया तो नेक्स्ट क्लॉक पल्स पे क्यू सी भी वन आ जाएगा। ओके, फिर ये क्या होगा हमारा क्यू डी भी वन आ जाएगा नेक्स्ट क्लॉक पल्स पे। नेक्स्ट क्लॉक पल्स पे जब हमारा क्यू डी वन आ गया, जब क्यू डी वन आ गया तो क्या हुआ कि अब क्यू डी बार जीरो हो जाएगा। जब ये जीरो होगा तो यहाँ से फीडबैक के रूप में क्या लेगा, क्यू ए यहाँ पर सॉरी ये हमारा क्या है, डी ए इनपुट जो है ये क्या लेगा, जीरो लेगा और जीरो लेते ही नेक्स्ट क्लॉक पल्स जो फाइव नंबर वाला क्लॉक पल्स आएगा यहाँ पर जीरो आ जाएगा। फाइव नंबर वाले क्लॉक पल्स पे हमारा क्या होगा, क्यू ए जीरो आ गया। और फिर सिक्स नंबर वाला जो क्लॉक पल्स रहेगा उसको हम यहाँ पर लिखते हैं। सिक्स नंबर वाले क्लॉक पल्स पे हमारा क्या होगा, ये वाला भी जीरो हो जाएगा क्यू बी, तो क्या आएगा वन वन जीरो जीरो। फिर सेवन नंबर वाले क्लॉक पल्स पे क्या होगा, ये भी जीरो हो जाएगा क्यू सी। उसके बाद एट नंबर वाले क्लॉक पल्स पे क्या होगा, ये भी चारों जीरो हो जाएंगे। मतलब जहाँ से स्टार्ट हुआ काउंटिंग वहीं पर आगे क्या हुआ, रुका, रुक गया। तो ये हमारा क्या हुआ, Johnson counter, इस प्रकार से इसकी वर्किंग है। और ये क्या हमारा इस, ये इस प्रकार से हम इसे बनाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पढ़ाएंगे शिफ्ट रजिस्टर, जो कि हमारा नया चैप्टर स्टार्ट होगा। तो thank you दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक या सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जल्दी।